हेलो दोस्तों, आज हम पढ़ रहे हैं सामाजिक विज्ञान कक्षा दसवीं दो हज़ार इक्कीस बाईस का प्रश्न बैंक सॉल्यूशन। जैसा कि ये हमने ऊपर के अध्याय सारे इसके सॉल्व कर लिए हैं सामाजिक विज्ञान के, ये हमारा भूगोल का पार्ट चल रहा है दोस्तों। अगर आप लोगों ने इसका वीडियो न देखा होगा तो डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, लिंक होगी और या फिर प्ले लिस्ट में जाइएगा चैनल से। तो दोस्तों चलिए देखते हैं इसके आगे के सॉल्यूशन। सॉल्यूशन पाने के लिए प्रश्न बैंक का चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें, लाइक कमेंट करें, दोस्तों के साथ भी शेयर करें। जिसके पास प्रश्न बैंक ना होगा तो उन्हें आंसर सहित मिल जाएगा। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। हमारा ये क्या है, विनिर्माण उद्योग, यहीं से हमें स्टार्ट करना है। इसके पहले हमारा हो चुका है। तो दोस्तों क्या लिखा है पहला, भारत में कौन सा राज्य सूती वस्त्र उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? तो कौन सा है? गुजरात। ठीक दोस्तों, गुजरात है। भारत में सूती वस्त्र का उद्योग के लिए प्रसिद्ध है गुजरात। ठीक, दूसरा है भारत में रेशम उद्योग का प्रमुख केंद्र है, तो कौन सा है? मैसूर। भारत में रेशम उद्योग का प्रमुख केंद्र है मैसूर। ठीक दोस्तों, तीसरा देखते हैं, भारत के किस राज्य में चीनी का सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है? तो कहाँ होता है? उत्तर प्रदेश, यूपी में। ठीक दोस्तों, सबसे ज़्यादा चीनी उत्पादन होता है उत्तर प्रदेश में। तो आगे चलते हैं, देखते हैं आगे क्वेश्चन। तो दोस्तों ये हमने दो पार्ट इसलिए बनाया है क्योंकि जल्दी हो जाए इसीलिए। चौथा क्या है? चौथा है प्रथम जूट मिल की स्थापना किस स्थान पर हुई? तो कहाँ हुई? कोलकाता। प्रथम जूट मिल की स्थापना किस स्थान में हुई? कोलकाता। ठीक दोस्तों, आगे देखते हैं पचमा, भारत का सबसे प्राचीन और प्रमुख उद्योग कौन सा है? सूती वस्त्र उद्योग। भारत में सबसे प्राचीन और प्रमुख उद्योग कौन सा है? सूती वस्त्र उद्योग। ठीक दोस्तों, आगे देखते हैं छठा, Tata iron and steel company Jamshedpur किस राज्य में स्थित है? तो कहाँ है? झारखंड। ठीक दोस्तों, टाटा आयरन एवं स्टील कंपनी जमशेदपुर किस राज्य में स्थित है? तो झारखंड में स्थित है। ठीक दोस्तों, सतमा देखते हैं, हवाई जहाज बर्तन बर्तन व तार बनाने में किस धातु का प्रयोग किया जाता है? तो किसका किया जाता है? एल्यूमिनियम। ठीक दोस्तों, हवाई जहाज, बर्तन व तार बनाने में किस धातु का उपयोग होता है? तो वो धातु है एल्यूमिनियम। ठीक दोस्तों, जिससे बर्तन, तार और हवाई जहाज बनता है। आगे देखते हैं क्वेश्चन क्या है।
दोस्तों ये आठवां क्वेश्चन है। आठवें में क्या लिखा है? भिलाई इस्पात संयंत्र किस राज्य में स्थित है? तो कहाँ है दोस्तों? छत्तीसगढ़ में। भिलाई इस्पात संयंत्र किस राज्य में स्थित है? छत्तीसगढ़ में। ठीक दोस्तों, नौवा देखते हैं क्या है। विश्व में जूट निर्यात में भारत कौन से स्थान पर है? तो द्वितीय स्थान पर है। ठीक दोस्तों, भारत में इतना जूट होता है कि द्वितीय स्थान पर है। विश्व में जूट निर्यात में भारत कौन से स्थान पर है? तो द्वितीय स्थान पर है दोस्तों। चलिए आगे देखते हैं। तो हमें ऊपर जाना होगा यहाँ से। ठीक दोस्तों, रिक्त स्थान। तो हम रिक्त स्थान देखते हैं क्या है रिक्त स्थान में। तो दोस्तों रिक्त स्थान पहला है, भारत विनिर्माण उद्योग से कुल घरेलू उत्पादन का बिंदी बिंदी प्रतिशत प्राप्त करता है। तो कितने प्रतिशत? सत्रह दशमलव दो प्रतिशत। ठीक दोस्तों, भारत विनिर्माण उद्योग के से कुल घरेलू उत्पादन का बिंदी बिंदी प्रतिशत प्राप्त करता है सत्रह दशमलव दो। ठीक दोस्तों, भारत का चीनी उत्पाद में विश्व में बिंदी बिंदी स्थान है। तो दूसरा, भारत में चीनी उत्पादन करने वाला देश दूसरा देश है। ठीक दोस्तों, गुजरात में कृत्रिम वस्त्र उद्योग बिंदी बिंदी में स्थापित किया गया है। तो कहाँ है? सूरत में। ठीक दोस्तों, गुजरात में कृत्रिम वस्त्र उद्योग बिंदी बिंदी में स्थापित किया गया है। कहाँ है? सूरत में। वस्त्र उद्योग में बिंदी बिंदी लोग कार्यरत हैं तो तीन सौ पचास लाख। ठीक दोस्तों, वस्त्र उद्योग में बिंदी बिंदी लोग कार्यरत हैं तो तीन सौ पचास लाख। पांचवा क्या है? बोकारो इस्पात संयंत्र सन बिंदी बिंदी में स्थापित किया गया उन्नीस सौ बहत्तर में। ठीक दोस्तों, बोकारो इस्पात संयंत्र सन बिंदी बिंदी में स्थापित किया गया उन्नीस सौ बहत्तर में। तो आगे देखते हैं। तो दोस्तों आगे इसके सही जोड़ी है। सही जोड़ी क्या है? पहला है ऑयल इंडिया लिमिटेड, जो कि यहाँ घा दिखाई दे रहा है, मतलब इसका पहले का गा घड़ी होगा, जैसा गागड़ी क्या है? संयुक्त उद्योग। ऑयल इंडिया लिमिटेड क्या है? संयुक्त उद्योग है। दूसरा क्या है? बजाज ऑटो लिमिटेड। ठीक दोस्तों, बजाज ऑटो लिमिटेड निजी उद्योग है। ठीक दोस्तों, बजाज ऑटो लिमिटेड निजी उद्योग। तीसरा क्या है? कृषि आधारित उद्योग। कृषि पर आधारित कौन सा उद्योग है? सूती वस्त्र। ठीक दोस्तों, कृषि आधारित उद्योग सूती वस्त्र।
चौथा क्या है? सीमेंट उद्योग। सीमेंट उद्योग क्या है? चूना पत्थर। ठीक दोस्तों, सीमेंट उद्योग है चूना पत्थर। वायु प्रदूषण कार्बन मोनोऑक्साइड। ठीक दोस्तों, वायु प्रदूषण का जो करता है वो क्या है? Carbon monoxide. तो आगे देखते हैं। तो दोस्तों ये हमारा सत्य सत्य आ गया है। क्या है? टिस्को एशिया महाद्वीप का सबसे बड़ा इस्पात कारखाना है। तो जैसा कि दोस्तों ये है, पहला क्या है? सत्य है। आगे देखते हैं दूसरा। ठीक दोस्तों, ये आंसर नीचे है देखने के लिए। दूसरा क्या है? कृषि तथा उद्योग एक दूसरे के पूरक हैं। तो क्या है? सत्य है, पूरक हैं एक दूसरे के, जैसा कि यहाँ सत्य बता रहा। ठीक दोस्तों, तीसरा क्या है? तृतीय कार्यों में लगे व्यक्ति कच्चे माल को परिष्कृत वस्तुओं में परिवर्तित करते हैं, तो असत्य है। ठीक दोस्तों, ये वाला असत्य है, मतलब गलत है, ये तीसरा बताया है। चौथा, भारत जापान को सूत निर्यात करता है, तो सत्य है। भारत जो है वो जापान को सूत्र निर्यात करता है, सूत जो धागा। पांचवा है, सार्वजनिक क्षेत्र का उद्योग Tata iron and steel company TISCO है, तो क्या है? सत्य नहीं है, पांचवा असत्य है, जैसा कि यहाँ बताया है। ठीक दोस्तों, आगे देखते हैं छठा से। छठवां क्या है? भारत में चीनी की मिलें सबसे अधिक उत्तर प्रदेश राज्य में है, तो सत्य है, जैसा कि हमने इसके पहले भी क्वेश्चन देखे थे जो कि थे सही विकल्प में से थे, लेकिन इस तरह बन सकते हैं। उर्वरक बनाने के लिए कच्चा माल लोहा, अयस्क, कोयला एवं चूना का उपयोग किया जाता है, तो क्या है? असत्य है। ठीक दोस्तों, पांचवा देखते हैं, एक शब्द उत्तर या वाक्य में उत्तर। पहला क्या है? स्वामित्व के आधार पर उद्योग को किन वर्गों में बांटा जाता है? ठीक दोस्तों, तो इसका आंसर हो जाएगा चार। क्या लिखा है? स्वामित्व के आधार पर उद्योग को कितने वर्गों में बांटा है? चार वर्गों में। ठीक, दूसरा क्या है? आधारभूत उद्योग किस उद्योग को कहते हैं? तो किसे कहते हैं दोस्तों? लोहा इस्पात उद्योग को, जैसे कि यहाँ दिखाई दे रहा उसी का आंसर है। ठीक दोस्तों, तीसरा, सूती वस्त्र निर्माण उद्योग के कोई दो प्रमुख शहरों के नाम लिखिए। तो क्या है? अहमदाबाद और मुंबई, जहाँ दोस्तों सूती वस्त्र निर्माण ज़्यादा होता है।
ठीक दोस्तों, चौथा क्या है, किस शहर को भारत का मेन चेयर कहते हैं? तो अहमदाबाद का। किस शहर को भारत का मेन चेयर चेस्टर कहते हैं? ठीक दोस्तों, अहमदाबाद को कहते हैं। आगे देखते हैं छठवां। तो दोस्तों ये छठे में क्या है, इसे हम जूम आउट करके देखते हैं, नहीं तो बहुत लंबा हो जाएगा। दोस्तों छठवां क्या है, ये तीन अंक वाले हैं छठ में से। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लगभग पचहत्तर शब्दों में लिखिए। ठीक दोस्तों, देखते हैं। स्वामित्व के आधार पर उद्योग का वर्गीकरण कीजिए। जो स्वामित्व है उसके आधार पर उद्योग का वर्गीकरण करना है। तो दोस्तों जैसा कि आप लोग देखिए, ये वर्गीकरण किया है, सार्वजनिक उद्योग, निजी उद्योग, संयुक्त उद्योग। ठीक दोस्तों, तीन हमें लिखना है तभी तीन नंबर मिलेगा, और तीनों का वर्गीकृत भी किया गया है। तो आगे देखते हैं। दूसरा क्या है, उद्योग पर्यावरण को कैसे प्रदूषित करते हैं। जैसा कि दोस्तों ये लिखा है दूसरा, उद्योग पर्यावरण को कैसे प्रदूषित करते हैं। तो कैसे करते हैं, उद्योग द्वारा होने वाले पर्यावरण प्रदूषण को हम निम्न वर्गों में रख सकते हैं: वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण और एक क्या है, तापीय प्रदूषण। ठीक दोस्तों, तीन प्रकार के प्रदूषण होते हैं, तो आप लोग करिएगा। आगे चलते हैं, पढ़ने में बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा। ठीक दोस्तों, तीसरा, तीसरा है ये क्या लिखा है, संवित संकलित इस्पात उद्योग एवं मिनी मिनी इस्पात उद्योग में कोई तीन अंतर लिखिए। ठीक दोस्तों, अंतर देखते हैं, ये है तीनों अंतर, प्लस एक ठो उदाहरण भी दिया है जो कि हमें पूरा लिख देना है, तभी हमें बढ़िया तीन नंबर दे दिया जाएगा। पहला अंतर क्या है, इस उद्योग का संयंत्र बड़ा होता है और इसका छोटा होता है। दूसरा है इसके कच्चे माल, जैसा कि लिखा है दोस्तों, आप लोग लिखिएगा, उदाहरण भी जरूर लिखिएगा, क्योंकि तीन नंबर पूछा है तो उदाहरण लिख देंगे तो बढ़िया अच्छा नंबर दिया जाएगा। चौथा क्या है, आधारभूत उद्योग क्या है, उदाहरण देकर समझाइए। ठीक दोस्तों, इसकी पहले परिभाषा लिखना क्या है, तो आधारभूत उद्योग वे उद्योग हैं जिनके उत्पादक या कच्चे माल पर अन्य उद्योग, दूसरे उद्योग निर्भर हैं। यह किसी भी देश के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण उद्योग होता है, जैसे लोहा इस्पात उद्योग, तांबा प्रगलन एवं एल्यूमिनियम उद्योग। ठीक दोस्तों, पांचवा है, पांचवा क्या है, उद्योग की अवस्थिति को प्रभावित करने वाले तीन भौतिक कारक।
ठीक दोस्तों, कारक तीन पूछा है। कच्चे माल की उपलब्धता, शक्ति के साधन, तत्कालीन एवं प्रौद्योगिकी के वे तीन महत्वपूर्ण भौतिक कारक हैं जो किसी भी उद्योग की अवस्थिति को प्रभावित करते हैं।
तेरह सत्तर
इन कारकों की अनुपस्थिति में किसी भी उद्योग की अवस्थिति प्रभावित हुई बिना नहीं रह सकती।
पचास एक दस ग्यारह एक
ठीक दोस्तों, इसका कारण आप लोगों को अगर पॉइंट बाय मिल जाए तो और अच्छा है, लिख लीजिएगा। आगे देखते हैं, ये प्रश्न बैंक में इतना ही लिखा है। छठवां क्या है?
पंद्रह ग्यारह रुपये
औद्योगिक अवस्थिति को प्रभावित करने वाले तीन मानवीय कारक लिखिए।
छः
ठीक दोस्तों, जैसा कि ये भी लिखा है।
पच्चीस पंद्रह
अब सतमा देखते क्या लिखा है, सार्वजनिक उद्योग एवं निजी उद्योग में कोई तीन अंतर। जैसा कि तीन अंतर बोला है तो चलिए देखते हैं। ये उद्योग सरकार द्वारा संचालित होते हैं, ये उद्योग किसी एक व्यक्ति या कुछ व्यक्तियों के द्वारा संचालित होता है, सार्वजनिक उद्योग और निजी उद्योग।
चार।
ठीक दोस्तों, निजी का मतलब स्वयं। ठीक दोस्तों, जैसा कि आप लोग देखिएगा, अंतर और मिलेगा तो और याद कीजिएगा क्योंकि ये थोड़ी छोटा है। चलिए देखते हैं अगला, राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था की जीवन रेखाएं। ठीक दोस्तों, ये हम देखेंगे, फिर हमारा ये भूगोल का पार्ट समाप्त हो जाएगा। ठीक दोस्तों, भारतीय रेल परिवहन को कितने रेल प्रखंडों में पुनः संकलित किया गया है? कितने में किया गया दोस्तों? सोलह में। भारतीय रेल परिवहन को कितने रेल प्रखंडों में पुनः संकलित किया गया है? सोलह। ठीक दोस्तों, दूसरा है, निम्नलिखित में से कौन से दो दूरस्थ स्थित उत्तर दक्षिण गलियारे से जुड़े हैं? तो कौन है? श्रीनगर और कन्याकुमारी। आगे देखते हैं दोस्तों, तीसरा चौथा। तीसरे में क्या है? स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात कच्चे की खाड़ी में कौन सा पहले पतन के रूप में विकसित किया गया? तो कौन सा है? कनाडा। ठीक दोस्तों, चौथा, भारत में वायु परिवहन का राष्ट्रीयकरण कब किया गया? कब किया गया? उन्नीस सौ तिरपन में। ठीक दोस्तों, पांचवा है, भारत के कुल निर्यात का पचास प्रतिशत लौह अयस्क किस बंदरगाह से निर्यात होता है? तो किस बंदरगाह से? मरमगाओ। ठीक दोस्तों, ये मरमगाओ से होता है। आगे देखते हैं, आगे ये क्या है? रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। पहला है, बिंदी बिंदी लाख से अधिक व्यक्ति पर्यटन उद्योग में प्रत्यक्ष रूप से संलग्न है। तो कितने हैं? 150 लाख से अधिक। ठीक दोस्तों, दूसरा है, राज्यों व देशों में व्यक्तियों के बीच का आदान प्रदान बिंदी बिंदी कहलाता है व्यापार।
आदान प्रदान क्या कहलाता है? व्यापार। ठीक दोस्तों, तीसरा, बिंदी बिंदी देश का राष्ट्रीय समाचार व संदेश माध्यम है तथा विश्व में बृहदतम संचार तंत्र में से एक है। कौन सा है? दूरदर्शन। ठीक दोस्तों, चौथा, विश्व की सबसे लंबी राजमार्ग सुरंग बिंदी बिंदी सीमा सड़क संगठन द्वारा बनाई गई है। तो किसके द्वारा? अटल टनल के द्वारा बनाई गई है। ठीक दोस्तों, पचमा जैसा कि आया था अभी प्री बोर्ड में, जिला मार्ग की सड़कों का निर्माण निर्माण व रख रखाव बिंदी बिंदी द्वारा किया जाता है, तो जिला परिषद द्वारा। ठीक दोस्तों, अगर आप लोगों ने प्रश्न बैंक का पेपर ना देखा होगा कैसा सॉल्व करना है या फिर देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, वहाँ मिल जाएगा, या फिर वीडियो के चैनल में जाइएगा, चैनल में वहाँ मिल जाएगा प्लेलिस्ट में। दोस्तों अब सही जोड़ी देखते हैं। सही जोड़ी क्या है? पहली है जल परिवहन, क्या है? सबसे सस्ता साधन। जल परिवहन क्या है? सबसे सस्ता साधन है, जैसा कि यहाँ बताया है। दूसरा है स्वर्णमी, क्या लिखा है? स्वर्णिम चतुर्थ चतुर्भुज, क्या है? महाराजमार्ग। कौन सा है? महाराजमार्ग। तीसरा है देश की पहली रेलगाड़ी घाघड़ी, मतलब सन अठारह सौ तिरपन में चली। देश की पहली रेलगाड़ी अठारह सौ तिरपन में। ठीक दोस्तों, राजमार्गों का निर्माण लोक निर्माण विभाग पीडब्ल्यूडी से होता है। ठीक दोस्तों, आगे देखते हैं चौथा। चौथा क्या है? सत्य सत्य है। चलिए देखते हैं सत्य सत्य। सत्य सत्य क्या है? पहला, मुंबई एक बृहद क्या लिखा है? पत्तन है जिसके प्राकृतिक खुले विस्तृत व सुचारू पोताश्रय है। क्या है? सत्य है। दूसरा है डिजिटल भारत एक ज्ञान आधारित परिवर्तन के लिए भारत को तैयार करने का एक विशाल कार्यक्रम है, ये भी सत्य है। तीसरा है कंडला बंदरगाह एक ज्वारीय पतन है, तो ये भी सत्य है। चौथा देखते हैं, भारत विश्व के सर्वाधिक सड़क जाल वाले देशों में से एक है, तो ये भी सत्य है। पांचवा, पाइपलाइन बिछाने की प्रारंभिक लागत कम होती है, यह सत्य है। ठीक दोस्तों, जैसा कि यहाँ लिखा है, पहला सत्य, दूसरा सत्य, तीसरा सत्य, चौथा सत्य और पांचवा असत्य। तो आगे देखते हैं, आगे क्या लिखा है, एक शब्द वाक्य में उत्तर दीजिए। ठीक दोस्तों, तो इसका देखते हैं उत्तर।
पहला क्या है? देश का कितने प्रतिशत व्यापार समुद्रों द्वारा होता है? तो कितना होता है? तो दोस्तों पंचानवे प्रतिशत, मतलब पंचानवे प्रतिशत देश का व्यापार समुद्रों द्वारा होता है दोस्तों, पंचानवे प्रतिशत। पूर्वी तट के साथ तमिलनाडु में दक्षिण पूर्वी छोर पर कौन सा पतन स्थित है? तो कौन सा है? तूतीकोरिन। ठीक दोस्तों, तूतीकोरिन है। तीसरा क्या है? हमारे देश में सर्वाधिक समाचार पत्र कौन सी भाषा में प्रकाशित होते हैं? तो हिंदी, ये तो वैसे भी पता हो जाना चाहिए। जो व्यक्ति उत्पाद को परिवहन द्वारा उपभोक्ता तथा तक पहुंचाते हैं उन्हें क्या कहते हैं? व्यापारी। ठीक दोस्तों, जो व्यक्ति उत्पाद को परिवहन द्वारा उपभोक्ता तक पहुंचाते क्या कहलाते हैं? व्यापारी। ठीक दोस्तों, जैसा कि हमें दुकानों में मिल जाता है वो व्यापारी होते हैं। कम व्यक्तियों, कम दूरी एवं कम वस्तुओं के परिवहन में कौन सा साधन मित व्ययी है? तो क्या है? सड़क परिवहन। ठीक दोस्तों, ये इतना ही है, लगभग ख़त्म हो गया है दोस्तों। तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिए प्रश्न बैंक सॉल्यूशन पाने के लिए। और दोस्तों प्री बोर्ड अगर ना देखे होंगे पेपर तो आप लोग प्ले लिस्ट में जाइएगा, वहाँ मिल जाएगा। तो दोस्तों धन्यवाद वीडियो देखने के लिए। इसी तरह वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब अवश्य किए करिए। जो आपके क्लास में है टेंथ में उनको भी सेंड कीजिए, क्योंकि प्रश्न बैंक का सोल्यूशन उन्हें भी चाहिए, तो उनकी भी मदद हो सकेगी। तो दोस्तों धन्यवाद वीडियो देखने के लिए, मिलते हैं अगली वीडियो में।